एक बार फिर से नजर की एक बहुत दिल्चस्प जानकारी लेकर हम आपके सामने हाजर हो गया है और इसमें हम आपको बताने वाले हैं कि आखिर डायन का मकसद क्या है जी हाँ अभी तक तो आप जानते हैं कि कैसे डायन ने एंट्री ले ली है राठोर फैमली के हाउस में जाहर सी बात है कि आप ये जानना चाहेंगे कि आखिर किस मकसद से डायन ने राठोर फैमली में एंट्री ली है आकर क्या हो सकता है इस डायन का मकसद और एंट्री लेने की ज़रूरत क्या थी राथ होर पैमिली में आखिर क्यों और किस मकसद से डायन में इतना बड़ा काम किया यानि एक नौर्मल से लड़के को प्यार के चकर में पढ़ाका उससे शादी कर ली और बन गई राथ और पैमिले की बहु जी हां तो चलिए हम आपको अभी बता देते हैं कि आखिर क्या मकसद है डायन का दरसल डायन यानि मोहना 200 साल पुरानी है जी हां अभी जो आपको एक खुबसूरत सी औरत नज़र आ रही है डायन के रूप में वो दरसल 200 साल पुरानी हैं और ऐसे ही एक नॉर्मल इंसाने किसी भी साधारन इंसान को बुखा कर अपने आपको जबान बनाया रहती है यानि हर इंसान को खाते ही उसकी ताकत बढ़ जाती है और ऐसे में वो अपने आपको बहुत जादा ताकत बर बनाना चाहती है इसके साथ इम आपको बता दे कहाता है कि पहली संतान दावढ़ice होती है जिसके पास बहुत जाड़ा तकत होती है और ऐसे ही अगर ढावढ़ीओंस को पर बेज़ दिया जाए तैसे तुसके ताकत और बनना चाहती है सब को अपना अपना पना अए बना हों सकती है सबाइन ़ौपी अन् Adaptive ए क्यी जए खरेश भी ए मत्यों की सबसक्राइब और चैनल and please hit the bell icon so you never miss an update from top news.